सच्ची भक्ति क्या है? स्वामी आत्मानंद। ब्रह्मलीन स्वामी आत्मानंद जी ने आकाशवाणी के चिंतन कार्यक्रम के लिए विविध विषयों पर अनेक विचारोचक लेख लिखे थे, जो उसके विभिन्न केंद्रों द्वारा प्रसारित किए गए तथा लोकप्रिय भी हुए। प्रस्तुत लेख आकाशवाणी Raipur से साहर गृहित हुआ है। हम अपने पूजा घर में बैठकर भगवान का भजन करते हैं और सोचते हैं कि हम भक्त हैं। हम मंदिर में बैठकर भजन कीर्तन करते हैं और हमें लगता है कि हम भक्त हैं। लोगों के साथ मिलकर हम धार्मिक आयोजन करते हैं और हम समझते हैं कि हम भक्त हैं। ये सब धारणाएँ सही हैं, परंतु भक्ति की एक और भी अवस्था है जिसे सही मायने में सच्ची भक्ति कहा जा सकता है, और वह है ईश्वर को पूजा घर, मंदिर और धार्मिक आयोजनों के बाहर भी देखना। यदि यह सही है कि यह जगत ईश्वर से ही निकला है और उसी में स्थित है, तब इस संसार में ऐसा कुछ भी नहीं है जो ईश्वर विरहित है। संसार में सर्वत्र वही ईश्वर रमा है और उसकी भक्ति जैसे पूजा घर, मंदिर और धार्मिक आयोजनों के माध्यम से की जा सकती है, वैसे ही अपने हर कर्म के द्वारा भी की जा सकती है। इस प्रकार सच्ची भक्ति की अवस्था वह है जहाँ हमारा हर काम भगवान की पूजा बन जाता है। गीता में अर्जुन को सारा उपदेश देने के बाद भगवान श्री कृष्ण उपसंहार करते हुए कहते हैं, स्वे स्वे कर्मणः अभिरतः समसिद्धिं लभते नरः, सर्व कर्म निरतः सिद्धिं यथा विदन्ति तक्षणुं यथा प्रवृत्ति भूतानां येन सर्वमिदं ततं सर्वकर्मणः तभ्यश्चर्य सिद्धिं विदन्ति मानवः। अर्थात अपने अपने कर्म में लगे रहकर मनुष्य परम सिद्धि को पा लेता है। अपने कर्म में लगे रहकर वह किस प्रकार सिद्धि को प्राप्त करता है, यह उपाय मुझसे सुनो। जिस सत्ता से सर्वभूतों की उत्पत्ति हुई है और जिससे यह सारा जगत व्याप्त है, उस परमेश्वर की अपने कर्म द्वारा पूजा कर मनुष्य परम सिद्धि को प्राप्त हो जाता है। जब व्यक्ति का हर कर्म भगवान की पूजा बन जाता है, तब उसके लिए मंदिर और प्रयोगशाला में भेद नहीं रह जाता। भगनी निवेदिता स्वामी विवेकानंद के समग्र ग्रंथ, जो हिंदी में विवेकानंद साहित्य के नाम से प्रकाशित हुए हैं, की भूमिका में लिखती हैं, यदि एक और अनेक सचमुच एक ही सत्य है तो केवल उपासना के ही विविध प्रकार नहीं है, वरन सामान्य रूप से कर्म के भी सभी प्रकार संघर्ष के भी सभी प्रकार, सृजन के भी सभी प्रकार सत्य साक्षात्कार के मार्ग हैं। अतः अब आगे लौकिक और धार्मिक में कोई भेद नहीं रह जाता। कर्म करना ही उपासना है, विजय प्राप्त करना ही त्याग है, स्वयं जीवन ही धर्म है। वे आगे लिखती हैं, स्वामी विवेकानंद जी की यही अनुभूति है जिसने उन्हें उस कर्म का महान उद्देश्य सिद्ध किया जो ज्ञान भक्ति से अलग नहीं, वरन उन्हें अभिव्यक्ति करने वाला है। उनके लिए कारखाना, अध्ययन कक्ष, खेत और क्रीड़ा भूमि आदि भगवत साक्षात्कार के वैसे ही उत्तम और योग्य स्थान हैं जैसे साधु की कुटी या मंदिर का द्वार। उनके लिए मानव सेवा और ईश्वर की पूजा, पौरुष तथा श्रद्धा, सच्चा नैतिक बल और आध्यात्मिक में कोई अंतर नहीं है। एक बार उन्होंने कहा था, कला, विज्ञान एवं धर्म एक ही सत्य की अभिव्यक्ति के त्रिविध माध्यम है। अस्तु। विदेशों की यात्रा से लौटने के बाद रामेश्वरम के मंदिर में भाषण देते हुए स्वामी विवेकानंद ने भक्ति की व्याख्या करते हुए कहा था, वह मनुष्य जो शिव को निर्धन, दुर्बल तथा रुग्ण व्यक्ति में देखता है, वही सचमुच शिव की उपासना करता है। परंतु यदि वह उन्हें केवल मूर्ति में देखता है तो कहा जा सकता है कि उसकी उपासना अभी नितांत प्रारंभिक ही है। यदि किसी मनुष्य ने किसी एक निर्धन मनुष्य की सेवा शुश्रूषा बिना जाति पाति अथवा ऊंच नीच के भेदभाव के यह विचार करते हुए कि उसमें साक्षात शिव विराजमान है, तो शिव उससे अधिक प्रसन्न होंगे। उस दूसरे व्यक्ति की अपेक्षा जो उन्हें केवल मंदिर में ही देखता है। आगे उन्होंने कहा था, जो व्यक्ति अपने पिता की सेवा करना चाहता है उसे सबसे पहले अपने भाइयों की सेवा करनी चाहिए। इसी प्रकार जो शिव की सेवा करना चाहता है उसे पहले उसकी संतान की, विश्व के प्राणी मात्र की सेवा करनी चाहिए। शास्त्रों में भी यही कहा गया है कि जो भगवान के दासों की सेवा करता है वही भगवान का सर्वश्रेष्ठ दास है। यही सच्ची भक्ति का स्वरूप है।